आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत पिछले साल हमारी भारचोड़ो यात्रा थी कन्या कुमारी से हम कश्मीर चले और काफी impactful एतिहासिक यात्रा रही उसके बाद काफी लोगों ने हमें कहा कि कन्या कुमारी से कश्मीर अगर यात्रा की है तो west से east या east से west पर होनी चाहिए और काफी suggestions आए तो end में Congress Party ने decision लिया कि हमें east से west यात्रा करनी चाहिए ये यात्रा नियाई यात्रा है भारचोड़ो नियाई यात्रा इसका लक्ष समाजिक नियाई आर्थिक नियाई राजनेतिक नियाई का है मुट्चे उठाने का है मनिपुर में हमने ये यात्रा शुरू की इसके बीचे सोच थी क्योंकि मनिपुर के साथ बहुत भारी अनियाई हुआ है पहली बार हिदुस्तान के स्टेट में महीनों के लिए हिंसा चल रही है और प्रधान मंत्री जी बीजेपी के लोग वहां गए तक नहीं है मनिपुर के बाद हम नागा लैंड से निकले यहाँ भी एक कमिट्मेंट किया गया था प्रधान मंत्री ने नागा लैंड के लोगों से कमिट्मेंट किया था उस कमिट्मेंट को भी पूरा नहीं किया गया जो अगरीमंट था तो यह यात्रा महराष्टा तक जाएगी एक इशू है मैं चाहता था कि पैदल यात्रा हो मगर वो थोड़ा ज़दा लंबा हो जाता टाइम नहीं था तो यह हाइबरिड यात्रा है मगर हमारी कोशिच रहेगी कि जादा से जादा टाइम हम जहां भी पैदल चल सकें हम पैदल चलें आपके अब सवाल है यह अंग्रेजी में बोलगी शुरेशी प्रीज़ एबी पी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी